गौर्ट मुलू लाइब सेख कुमार और आप हैं विखारी निज़ के साथ और आज हम बात करेंगे कोन बने का सांसद में ज़ंजहार पुर्शिट की यहां से 2019 में कोन बने का सांसद कौोसी और कमला की गोद में बसा जहंजहार पूरी इलाका दर्भंगा जीले का हिसा है लेकिन अलग जीले की मांग यहां लागतार तेज हो रही है इलाके से बिहार के पूर्व मुख मंतरी डॉक्टर जगरनात मिस्रा जीतकर संसद और बिहार के सीम की कुर्सी पर भी रजमान हुए यह इलाका कभी RJD और जेडियू के नेता रहे दिवेंद्र परसाद यादो का भी गढ़ रहा है जो पाच बार यहां से चुनकर संसद गए और केंद्र में मंतरी भी बने यहां के भोटरू ने 2014 में पहली बार भाजपा को जीत दिलाई पहले यहां की राजनीती में स्यामनंदन मिस्र, साथी भोगेंद्र जा, डॉक्टर जगरनाथ मिस्र, धनीक लाल मंडल एवं गौरी संकर राज हंस जैसे नेता सक्रिये रहे हैं 1972 में इस सीट के अस्तित्व में आने के बाद हुए चुनाव में कॉंग्रेस उमिद्वार, डॉक्टर जगरनाथ मिस्रा यहां से जीत कर लोग सबा पहुचे बर्तमान में यहां से सांसद है भाजपा के बिरेंद्र कुमार चौधरी इस संसदिये छेत्र में भोटरों की अगर बात करें तो उनकी कुल संख्याए 14,18,977 इनमें अगर पूरुस भोटर की बात करें तो 7,57,310 पूरुस मत दाता हैं और महिला मत दाता की बात करें तो 6 देलाख 16,600 सरसत महिला मत दाता है जंजारपूर लोग सबा छेत्र के तो 6 बिधान सबा सीटे आती है खजावली, बाबू बरही, राजनगर, जंजारपूर, फूल परास और लोकाहा 2015 के बिहार बिधान सबा चुनाव में इन 6 सीटों में से 3 पर जेडियू, 2 पर आर्जेडी और एक सीट पर बीजेपी ने जीत हासिल की जंजारपूर लोक सबा सीट पर 2014 में हुए चुनाव में जीत बीजेपी के हाथ लगी थी बीजेपी के उमिदवार बिरेंद्र कुमार चौधरी ने जीत हासिल की जिन में उनको मत मिला 3,35,481 जबकि आर्जेडी के मगनी लाल मंडल जो की दूसरे नमबर पर रहें उनको मत मिला 2,80,073 वहीं तीसरे नमबर पर रहें जेडियू के उमिदवार देवेंद्र जिनहें मत मिला 1,83,598 वहीं अगर बात करें तो 2019 की तो इस बार के बीजेपी जेडियू कट बंधन में सीट जेडियू के खाते में चली गई है वहीं जेडियू से इस बार रानप्रीत मंडल इस सीट से चुनाव लड़ रहे हैं जबकि आर्जेडी से गुलाब यादो उन जानता है सांसद और जानता है किसको अपना प्रतिनीधी चुनती है अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे आगे सेयर कीजिए साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन पे क्लिक कीजिए और अगर फेस्बूक पर देख रहे हैं तो वह यहां भी वीडियो को लाइक कीजिए और फेस्बूक पेज को लाइक कीजिए धन्यवाद